दोस्तों जय हिंद। Ravish Kumar को तो आप लोग जानते ही होंगे, NDTV India के सीनियर पत्रकारों में शुमार हैं Ravish Kumar. इनका प्राइम टाइम शो बहुत मशहूर है। रात के 9 बजे सोमवार से शुक्रवार तक आने वाले इस प्राइम टाइम को देखने वालों की संख्या भी लाखों में होती है और इसी दौरान लाइव देखने वालों की संख्या भी आपको अनगिनत मिल जाएगी और दूसरे चैनलों के मुकाबले काफी बेहतर। लौटते हैं मुद्दे की तरफ। आप तो जानते ही हैं कि आसाम में विधानसभा चुनाव चल रहा है और इस दौरान आसाम के ही Karimganj इलाके में EVM पकड़ी गई और वो EVM कहां मिली? BJP नेता के गाड़ी में। और इसके साथ ही सिर्फ EVM ही नहीं मिली बल्कि पूरी की पूरी पोलिंग पार्टी ही BJP के नेता के गाड़ी में मिल गई। इन सबको लेकर के सवाल खड़ा किया है Ravish Kumar ने। जैसा कि हमने पहले ही कहा कि रवीश बाल की खाल निकालने में काफी माहिर हैं, तो उन्होंने इस बार Election Commission of India पर तमाम तरह के सवाल किए। जो जवाब इलेक्शन कमीशन ने BJP नेता की गाड़ी में EVM पकड़े जाने के ऊपर तैयार किया था, उस मसले पर Ravish Kumar ने ही उन पर सवाल खड़ा कर दिया है और सवाल खड़ा किया है इलेक्शन कमीशन के जवाब के ऊपर एक एक बाई पॉइंट करके सवालों की बौछार कर दी। शुक्रवार के प्राइम टाइम में Ravish Kumar ने इस बात को ही शुरू में कहना शुरू कर दिया कि कहानी तो अच्छी है, विवाद इस पर है कि कहानी सच्ची है या नहीं। Ravish Kumar ने अमेरिकी चुनाव प्रणाली का उदाहरण देते हुए इलेक्शन कमीशन पर निशाना साधा है और कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने चुनाव में तमाम तरह की धांधलियों के बहुत तरह के आरोप लगाए, लेकिन वहां की जनता और सुप्रीम कोर्ट को यकीन नहीं हुआ कि वहां की चुनाव प्रणाली को देखते हुए कैसे इस तरह से धांधली हो सकती। Ravish Kumar ने यह भी पूछा कि तब क्या होता अगर पोस्टल बैलेट डोनाल्ड ट्रंप या जो बाइडन के समर्थक की गाड़ी में मिलती। Ravish Kumar ने यह भी कहा कि आसाम में EVM machine ही नहीं बल्कि पोलिंग पार्टी ही BJP नेता के कार में बरामद होती है। ऐसे में Ravish Kumar ने चुनाव आयोग की ही दी गई सफाई पर सवाल खड़ा किया है और क्या सवाल किया है इसको जरा गौर से देखें, क्योंकि ये सवाल ही हैं जो रवीश के प्रोग्राम को दमदार बनाते हैं। रवीश ने पूछा है कि चुनाव आयोग ने कहा है कि उस दिन बारिश हो रही थी, कीचड़ हो गया था और 1300 गाड़ियां सड़क पर जाम में फंसी हुई थी, ऐसा चुनाव आयोग का कहना है। चुनाव आयोग ने अपने बयान में यह भी कहा है कि एबीएसआई लोहित गुहैन एस्कॉर्ट कर रहे थे पोलिंग पार्टी को, लेकिन पोलिंग पार्टी की गाड़ी जाम में फंसी है। क्या उन्होंने किसी को फोन किया कि पोलिंग पार्टी जाम में फंस गई है? जब सड़क पर पहले से ही 1300 गाड़ियां जाम में फंसी हुई थी, कीचड़ था, बारिश हो रही थी, तो इतने ज्यादा जाम में फंसे होने के बावजूद सुरक्षा में लगी कार यानी स्कॉट आखिर कैसे पोलिंग पार्टी से अलग हो गई? क्योंकि जाम की स्थिति तो सबके लिए थी, क्योंकि जब पोलिंग पार्टी की गाड़ी जाम में फंस गई, आगे नहीं बढ़ सकती थी, तो बिना पोलिंग पार्टी को साथ लिए या उन्हें सिक्योरिटी दिए बिना ही आखिर सुरक्षा वाली गाड़ी यानी स्कॉट आगे कैसे निकल गई? क्योंकि जाम में हर गाड़ी एक दूसरे के पीछे चलेगी। सुरक्षा गाड़ी से पोलिंग पार्टी की गाड़ी कैसे अलग हो गई? आखिर हथियारबंद सिक्योरिटी स्कॉट पोलिंग पार्टी से कैसे अलग हो गई? क्या पुलिस को पता ही नहीं चला कि पीछे वाली गाड़ी खराब है, जिसकी जिम्मेदारी के लिए खुद स्कॉट को लगाया गया था और स्कॉट ने गाड़ी को छोड़कर आगे बढ़ जाना ही बेहतर समझा? क्या पोलिंग पार्टी ने आगे चल रही सिक्योरिटी गाड़ी को अपने हालात की खबर दी या नहीं? ये तमाम तरह के सवाल हैं जिनका जवाब इलेक्शन कमीशन को दिया जाना चाहिए। अगर सिक्योरिटी स्कॉट को पता नहीं चला कि पोलिंग पार्टी पीछे रह गई, जाम में फंस गई और ये लोग काफी दूर निकल आए, आगे चल गए, तो क्या पोलिंग पार्टी ने सिक्योरिटी स्कॉट को इस बारे में जानकारी दी कि उनकी गाड़ी उनसे पिछड़ गई है और उनकी मदद के लिए वहां मौजूद होना चाहिए? तो इन तरह के सवाल हैं जो Ravish Kumar ने काफी गंभीरता से उठाया है। पोलिंग पार्टी के आगे चल रहा सिक्योरिटी दस्ते ने फिर क्या किया, इस बारे में इलेक्शन कमीशन ने अपने बयान में कोई जानकारी नहीं दी। यहां तक कि आगे चल रहे सिक्योरिटी स्कॉट यानी पुलिस वालों को पोलिंग पार्टी ने इंफॉर्मेशन दी या नहीं, इस बारे में भी इलेक्शन कमीशन ने अपने बयान में कोई जिक्र नहीं किया है। आखिर इलेक्शन कमीशन ने इन सब के बारे में जानकारी क्यों नहीं दिया? पोलिंग पार्टी को स्कॉट करने वाले सिक्योरिटी अधिकारी यानी सुरक्षा अधिकारी जो गुहैन हैं, क्या उन्होंने अपने पुलिस महकमे को पोलिंग पार्टी की स्थिति के बारे में जानकारी दी या नहीं, इसके बारे में भी इलेक्शन कमीशन ने कुछ नहीं बताया। आखिर सिक्योरिटी स्कॉट को क्यों नहीं पता चला कि पोलिंग पार्टी उनसे अलग हो गई है और वो काफी अलग हो चुके हैं और वो अपने बुरे कंडीशन में फंसे हुए हैं जाम में। इलेक्शन कमीशन ने अपने बयान वाली रिपोर्ट में कहा है कि पीठासीन अधिकारी ने गलती कर दी BJP नेता की गाड़ी में सवारी करके, लेकिन उसका इरादा गलत नहीं था। आखिर ये कैसे नापा जाएगा, कैसे माप सकते हैं कि किसका इरादा कैसा था, किसका इरादा अच्छा था, किसका इरादा गलत था? इन तमाम तरह के सवालों को रवीश ने उठाया अपने प्रोग्राम में। इलेक्शन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा है कि पोलिंग पार्टी को ये नहीं पता था कि कार एक BJP नेता की। यहां तक कि Ravish Kumar ने इस बात को भी सवाल उठाया कि आखिर गाड़ी में बैठते वक्त क्या उन्होंने अपने आगे के अधिकारियों को या अपने प्रशासन अधिकारियों को या सिक्योरिटी स्कॉट को जिस गाड़ी में वो सवारी करने जा रहे हैं उसका गाड़ी नंबर, इंफॉर्मेशन, डिटेल कुछ ऊपर फॉरवर्ड किया या नहीं, क्योंकि ये एक सुरक्षा से संबंधित सवाल है। इसके साथ ही Ravish Kumar ने और भी अनगिनत तरह के सवाल खड़े किए, क्योंकि Ravish Kumar यानी NDTV की टीम ने भी इस मामले में छानबीन की और BJP नेता जिसकी गाड़ी थी उससे खुद भी बातचीत की और BJP नेता ने इस चीज को बताया है कि उस गाड़ी में उनका भाई भी सवार था ड्राइवर के साथ और उन लोगों ने मानवता के आधार पर पोलिंग पार्टी को जगह दे दी, यानी कि उन्हें यह अंदाजा था कि ये पोलिंग पार्टी है, जबकि पोलिंग पार्टी ये कह रही है कि पोलिंग पार्टी को पता नहीं था कि ये कार BJP नेता की है। और ये भी एक विचित्र संयोग ही है कि सड़क जाम हो जाती है, बारिश होने लगता है, कीचड़ हो जाता है, सिक्योरिटी स्कॉट वाली जो गाड़ी होती है वो पोलिंग पार्टी से अलग हो जाती है और पोलिंग पार्टी से अलग होने के साथ ही गाड़ी जब एक जगह रुक जाती है तो गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए बाकायदा उन्हें लिफ्ट लेना पड़ता है। और ये भी एक संयोग होता है कि जिस गाड़ी में वो लिफ्ट ले रहे होते हैं उन्हें पता नहीं होता कि ये BJP नेता की गाड़ी है और वो तमाम तरह के सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स को तोड़ते हुए पोलिंग पार्टी खुद EVM के साथ BJP नेता के गाड़ी में सवार हो जाती है। और जब लोगों को यह पता चलता है तो आखिर लोगों को कैसे मालूम पता चला, कैसे जानकारी पता चली कि इस पोलिंग पार्टी BJP नेता की गाड़ी में ही जा रही है, क्योंकि सड़क पर तो बाकी भी गाड़ियां थी और सिर्फ उसी गाड़ी ने कैसे रोका, जबकि तमाम गाड़ियां जाम में फंसी हुई थी। तो आखिर ये गाड़ी उनके बगल से कैसे निकल के जा रही थी, जबकि उनकी गाड़ी तो जाम में फंस गई थी पोलिंग पार्टी की, तो फिर BJP नेता के गाड़ी से कैसे मुलाकात हो गई? तो इन तरह तमाम तरह के सवालों ने इलेक्शन कमीशन की बखिया उखेड़ कर रख दी और ये बता दिया कि इलेक्शन कमीशन किस तरह से अपने ही सवालों के जवाब में वो फंसता जा रहा है। खुद की ही रिपोर्ट पर तमाम तरह के सवाल खड़े होने लगे और जिस तरह से तमाम जगहों पे EVM पकड़ी गई लेकिन इलेक्शन कमीशन खामोश रहा, उससे वाकई इस बात का सवाल तो उठता है कि आखिर इलेक्शन कमीशन कर क्या रहा था अब तक। फिलहाल Ravish Kumar ने जो ये अपना प्रोग्राम किया है इसके बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और बेबाक निष्पक्ष स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Times Mail को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। और हाँ, सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन का घंटी वाला बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। इससे हमारे चैनल पर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फौरन मिल जाएगी, जिससे आप बहुत ही आसानी से हमारे वीडियो को देख सकेंगे। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई खबर के साथ। जय हिंद।